तो दोस्तों जब आप चार बाय चार का rubiks cube solve करते हो और यहाँ पर तीसरे सॉरी यहाँ पे लास्ट लेयर में जैसे आप यहाँ पे प्लस बनाने जाते हो तो यहाँ पे दो कलर जो होते हैं वो फ्लिप होते हैं, तो इसको हम यहाँ पे center parity बोलते हैं। इसको सॉल्व करने के लिए दोस्तों आपको करना ये पड़ता है, आपको ये एक लेयर आपको घुमाना पड़ता है, उसके बाद इसको भी आपको घुमाना पड़ता है। जब आप ये लेयर घुमाते हो तो आपका यहाँ पे टॉप जो है वो दो बार इस प्रकार से आपका दो बार घूमेगा, ठीक है। और जैसे आप इस लेयर को यहाँ पे घुमाओगे तो आपका जो फ्रंट का है वो यहाँ पे दो बार घूमता है। साथ ही साथ दोस्तों जब आप इसे एक बार घुमाते हो उसके बाद आपको इसको दो बार घुमाना पड़ता है, उसके बाद आपको इसको तीन बार घुमाना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम शुरू करते हैं वीडियो को। तो यहाँ पे देखिए इसको आपको एक बार इस प्रकार से डाउन कर लेना है, ठीक है। अब आप जैसे आप इस प्रकार से कर लेते हो तो आपका टॉप जो है दोस्तों यहाँ पे दो बार इस प्रकार से घूमेगा। अब ये बारी इसकी हो गई, अब हमें इसको इस लेयर को दो बार घुमाना है, ओके। तो दो बार यहाँ पे एक बार नीचे और एक बार ऊपर उठाना होता है। तो यहाँ पे देखिए एक बार मैं नीचे कर रहा हूँ इसको, ठीक है। यह इस प्रकार से एक बार नीचे जाएगा और ये फ्रंट अब दो बार घूमेगा कुछ इस प्रकार से। अब ये एक बार हो गया, हमें एक और एक बार घुमाना है। अब ये आपको इसको अपने सबसे पहले तो नीचे किया था, आप इसको ऊपर उठाना पड़ेगा, ठीक है। इस प्रकार से ऊपर उठाओगे तो आपका फ्रंट फिर से यहाँ पे दो बार घूमेगा। अब यहाँ पे इसकी बारी है तीन बार घूमने की। तीन बार घूमते वक्त पहले बार वो ये जो घूमेगा तो ये दो बार इस प्रकार से डाउन में घूमेगा, ठीक है। अब ये ये घुमा है इसलिए टॉप इसको हमें दो बार इसको घुमाना पड़ेगा, ओके। अब यहाँ पे एक बार आपको इसको नीचे आपने घुमाया था तो इसको आपको एक बार ऊपर उठाना पड़ेगा, ठीक है। अब जबकि यही लेयर हमारा घुमा है तो हमारा फिर से टॉप इस प्रकार से घूमेगा और एक लास्ट रह चुका है कि इसको हमें एक बार यानी तीसरा बार हमारा यहाँ पे पूरा हो जाएगा और आपका टॉप जो है दोस्तों इस प्रकार से घूमेगा। अब ऐसा करने से दोस्तों होता यह है कि यहाँ पे दो हमारे जो एजेस होते हैं उसी प्रकार से नीचे भी दो होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक जो ग्रीन होता है इस ग्रीन को हमें यहाँ पर इस तीन ग्रीन में कन्वर्ट करना पड़ता है, यानी इस ग्रीन को आपको यहाँ पे लाना होगा तो आपको फ्रंट को दो बार इस प्रकार से घुमाना होगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे एक लाइन इस प्रकार से मिल जाएगी तो इसको आपको दो बार नीचे कर लेना है, ओके। तो यहाँ पे आपके जो कलर है सेम हो जाएंगे। तो फ्रंट को आपको यहाँ पे अगर आप दो बार घुमाओगे तो आपका जो क्यूब है वो इस प्रकार से सॉल्व हो जाएगा। तो आप जब यहाँ पे चौथे लेयर में प्लस बनाने जाते हो तो यहाँ पे दो फ्लिप होते हैं, ठीक है। उस वक्त ही आपको ये जो ये जो आपको यहाँ पे कॉर्नर parity जो होती है दोस्तों यहाँ पे आपको इसको सॉल्व करना पड़ता है। तो इस प्रकार से आपको इसको एक बार, इसको दो बार, इसको तीन बार और उसके बाद आपको मैंने जैसे दिखाया उस प्रकार से आप घुमाओगे तो आपके ये जो center parity के जो एजेस है चार बाय चार के rubiks cube में ये आते ही है। इस प्रकार से आप इनको सॉल्व कर सकते हो।